हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? आइए आज हम अपना न्यू चैप्टर स्टार्ट करते हैं, चैप्टर नंबर थर्टीन स्टैटिस्टिक्स। ठीक है, सबसे पहले देखिए स्टैटिस्टिक्स हम किसको बोलते हैं। ये एक तरीके का हमारे पास क्या होता है, डाटा होता है। ठीक है, डाटा भी हमारे पास कलेक्शन ऑफ डाटा, जैसे हमें बहुत सारी फिगर्स दे दिया है, हम मान लेते हैं कोई क्लास है उसके अंदर स्टूडेंट्स हैं, हम जब हम टोटल स्टूडेंट्स हैं उनके अलग-अलग मार्क्स हैं हमारे पास जो उन्होंने ऑब्टेन किए। अब हमारे पास जो उन स्टूडेंट के मार्क्स हैं वो हमारे पास क्या एक डाटा है उनका। ठीक है, अब जो डाटा है वो भी दो तरीके का होता है, एक हमारे पास क्या होती है ग्रुप्ड डाटा, एक हमारे पास क्या होता है अनग्रुप्ड डाटा। ठीक है, अब देखिए ग्रुप्ड और अनग्रुप्ड डाटा में हमारे पास क्या डिफरेंस है। जो ग्रुप्ड डाटा होता है वो एक सिस्टमेटिक ऑर्डर में अरेंज होता है, लेकिन जो अनग्रुप्ड डाटा होता है वो हमारे पास सिस्टमेटिक ऑर्डर में अरेंज नहीं होता। ठीक है, देखिए एग्जाम्पल देखिए सबसे पहले। अब देखिए जैसे हमारे पास यहाँ पे कुछ डाटा गिवन है, the marks obtained by ten student of class tenth, हमारे पास क्लास टेंथ है उसके अंदर जो टेन स्टूडेंट हैं उनके मार्क्स हमारे पास यहाँ पे गिवन है। हमें क्या बताना है, मीन बताना है कि स्टूडेंट्स ने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए। ठीक है, सबसे पहले देखिए मीन हम कैसे निकालते हैं, जो टोटल मार्क्स जितने स्टूडेंट्स ने ऑब्टेन किए अपॉन नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। कैसे निकालेंगे, total marks obtained upon number of students. ठीक है, अब देखिए, अब आप एक चीज नोटिस कीजिए, यहाँ पे हमारे पास क्या है, रैंडम मार्क्स हैं, जैसे टेन, ट्वेंटी, फिर टेन, टेन, थर्टी, फिर फिफ्टी, फिर सेवेंटी, फिर ट्वेंटी। तो ये एक सिस्टमेटिक ऑर्डर में हमारे पास अरेंज नहीं है। ऐसे डाटा को हम क्या बोलते हैं, अनग्रुप्ड डाटा। इसका मीन कैसे निकालेंगे, टोटल मार्क्स ऑब्टेन्ड, जितने हमारे पास मार्क्स आए अपॉन नंबर ऑफ स्टूडेंट। देखिए टोटल मार्क्स हमारे पास क्या है, ten plus twenty plus ten plus ten plus thirty plus fifty plus seventy plus twenty plus fifty plus twenty upon ये कितने नंबर हैं, थ्री, थ्री सिक्स, थ्री नाइन और वन टेन। नंबर ऑफ स्टूडेंट हमारे पास क्या है, टेन। क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन भी है हमारे पास कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हमारे पास कितने हैं, टेन। तो मीन कैसे निकालेंगे, जितने टोटल मार्क्स स्टूडेंट्स ने ऑब्टेन किए हैं upon total number of student, जितने हमारे पास स्टूडेंट। अब देखिए जब इन सबका एडिशन करेंगे तो एडिशन करके हमारे पास क्या आ जाएगा, 290, और नंबर ऑफ स्टूडेंट हमारे पास कितने हैं, टेन, जीरो से जीरो कैंसिल, तो 20 हमारे पास क्या आ जाएगा, मीन आ जाएगा इस अनग्रुप्ड डाटा को। इसको हम बोलते हैं अनग्रुप्ड डाटा। जब कोई भी डाटा सिस्टमेटिक ऑर्डर में अरेंज ना हो उसको हम बोलते हैं अनग्रुप्ड डाटा।
अब देखिए बच्चा, अब हम सेकंड कंडीशन लेके चलते हैं। हम अनग्रुप्ड डाटा की बात कर रहे हैं। हमने मार्क्स को कुछ इस तरीके से अरेंज कर लिया, ठीक है, ten, twenty, thirty, fifty and seventy, ठीक है। अब हम देखते हैं नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। हम मार्क्स को डिनोट कर लेते हैं एक्स आई से, ठीक है। अब आ जाएगा number of student. Number of student को हम किससे डिनोट करेंगे? एफ आई फ्रीक्वेंसी। अब ये हमारे पास क्या है फ्रीक्वेंसी नंबर ऑफ स्टूडेंट की, जैसे यहाँ पे हमारे पास क्या है टेन, कि जो टेन मार्क्स है कितने स्टूडेंट के हैं, देखिए वन टू थ्री, टेन कितनी टाइम्स है, थ्री टाइम्स है, तो जो टेन की फ्रीक्वेंसी है वो हमारे पास क्या हो जाएगी थ्री। That means जो टेन मार्क्स हैं वो थ्री स्टूडेंट के आए हैं। जैसे देखिए यहाँ पे ten plus ten plus ten thirty, अब हम टेन की थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा थर्टी, ठीक है। इसको बोलते हैं कि टेन की फ्रीक्वेंसी कितनी है, that means ten कितनी बार आ रहा है, कितनी बार अपने आप को रिपीट कर रहा है। जैसे अब यहाँ पे हमारे पास क्या है ट्वेंटी, ट्वेंटी कितनी टाइम्स रिपीट कर रहा है, वन टू एंड थ्री, तो ट्वेंटी की फ्रीक्वेंसी भी हमारे पास क्या है थ्री, ठीक है। अब देखिए थर्टी, थर्टी कितनी टाइम रिपीट कर रहा है, सिंगल वन टाइम्स, तो यहाँ पे इसकी फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या हो जाएगी वन। फिफ्टी कितने टाइम्स रिपीट हो रहा है, two times, fifty and fifty, तो फिफ्टी की फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या है टू, ठीक है। उसके बाद हमारे पास है सेवेंटी, सेवेंटी कितने टाइम्स आ रहे हैं इस, इस डाटा के अंदर, वन टाइम्स, तो सेवेंटी की फ्रीक्वेंसी वन, ठीक है। अब देखिए अब हम क्या लिखते हैं, इसको बोलते हैं एफ एक्स फंक्शन। जो मार्क्स हैं एक्स आई उसको नंबर ऑफ स्टूडेंट से मल्टीप्लाई करते हैं। टेन की थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी, ट्वेंटी की थ्री के साथ मल्टीप्लाई सिक्सटी, थर्टी की वन के साथ मल्टीप्लाई थर्टी, फिफ्टी की टू के साथ मल्टीप्लाई हंड्रेड, सेवेंटी की वन के साथ मल्टीप्लाई सेवेंटी, ठीक है। ये हमारे पास क्या आ जाएगा फंक्शन। अब हमारे पास ये फॉर्मूला होता है मीन निकालने का। मीन को किससे डिनोट करते हैं, एक्स बार। अगर डाटा स्मॉल हो तो आप ऐसे लिख सकते हैं, लेकिन अगर डाटा बहुत ज्यादा हो, हम हर एक तो को तो ऐड करके नहीं देख सकते हैं ना, तो हम क्या लिखेंगे, सिर्फ मार्क्स और कौन सा नंबर कितनी बार अपने आप को रिपीट कर रहा है, वो हमारे पास क्या हो जाएगी फ्रीक्वेंसी। दोनों को मल्टीप्लाई लिख के हमारे पास क्या आ जाएगा फंक्शन एफ एक्स। तो ये हमारे पास क्या होता है मीन निकालने का सेकंड फॉर्मूला होता है। ये भी हमारे पास क्या अनग्रुप्ड डाटा क्या होता है, summation F I X I, इन दोनों की मल्टीप्लाई ये summation F I X I upon F I. F I हमारे पास क्या है, नंबर ऑफ स्टूडेंट बोल सकते हैं, या फिर फ्रीक्वेंसी अपने आप को कितनी बार रिपीट कर रही है उसको हम बोलते हैं एफ आई। ये हमारे पास फॉर्मूला है जो हमें ध्यान में रखना है। अब देखिए summation of F I X I हमने निकाल लिया, ये फंक्शन हमारे पास क्या है एफ आई एक्स आई। अब इन सब का एडिशन, समीशन का मतलब हमारे पास क्या होता है, इन सब का एडिशन। अगर हम इन सब का एडिशन करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा 290 और F summation of F I frequency का एडिशन, ये हमारे पास इसका एडिशन करेंगे, हमारे पास क्या आ जाएगा, कितने नंबर आ जाएँगे? टेन, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट हमने कितने स्टूडेंट का डाटा लिया है, टेन स्टूडेंट का डाटा। ठीक है, अब देखिए इस फॉर्मूले के अंदर पुट करते हैं, summation F I X I, ये हमारे पास क्या है, two ninety upon summation F I, वो हमारे पास क्या है, टेन, जीरो से जीरो कैंसिल, तो मीन हमारे पास क्या आ जाएगा, ट्वेंटी नाइन। दोनों कंडीशन के अंदर मीन हमारे पास क्या आ जाएगा, सेम। ठीक है, हम टेबुलर फॉर्म में उसको सॉल्व करें या फिर नॉर्मली सबके एडिशन करके हम उसको सॉल्व करें, लेकिन मीन दोनों केसेस में हमारे पास क्या हो जाएगा, सेम।